हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? आज बात करते हैं अपने केमिस्ट्री में thermodynamic, thermo chemistry and atomic structure minor 11 TS का। इसके अंदर अपने पास क्वेश्चन आता है first, the triad of nuclei that is isotonic. Isotonic यानी जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। तो देखिए न्यूट्रॉनों की संख्या यानी न्यूट्रॉन्स के नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम किसमें रहेंगे। सपोज करो हम कहते हैं कि A is equal to क्या होता है अपने पास, P plus N होता है। तो न्यूट्रॉन को निकालने के लिए हमारे पास A minus P, P को हम क्या लिख सकते हैं, नंबर ऑफ एटॉमिक नंबर, जिसको देखो इसकी बात करें हम तो फर्स्ट ये ऊपर लिखा रहता है, इसके ऊपर वो रहता है अपने पास A, कोई सिंबल होता है अपने पास, कोई भी एक्स सिंबल, उसमें A होता है, नीचे Z होता है, जिसको हम प्रोटॉन के इक्वल मानते हैं, प्रोटॉन के इक्वल मानते हैं। तो देखिए इसमें देखिए तो इसके अंदर अपने पास होता है 14 में से 6 गए, 8 बचा, इसमें 14 में से 7 गए तो 7 बचा, 9 5 इसमें गए तो 10 बचे। तो दोनों इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन की जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन है वो सेम नहीं है। इस ऑप्शन की अगर बात करें तो इसमें 6 हो गया, इसमें 7 हो गया, इसमें 10 हो गया। इसकी बात करें तो इसमें अपने पास 8 है, इसमें पास 7 है और इसमें पास 8 है। अब यानी ये तीन ऑप्शन तो हमारे खत्म। अब बचा ये फोर्थ ऑप्शन। फोर्थ ऑप्शन में देखिए इस कार्बन की बात करूं तो इस फॉर्मूले के अनुसार क्या हो जाएगा, सेवन सॉरी सेवन एट हो गया, सॉरी एट हो गया हमारे पास। इसकी बात करेंगे तो 8 और इसमें भी बात करेंगे तो 8। टोटल अपने पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम किसमें, फोर्थ ऑप्शन के अंदर क्वेश्चन नंबर 46 के अंदर अपने पास हो गया 4 option, option number 4। Okay, next question की बात करें हम, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास चलेगा 47। 47 में क्या है देखिए, order of increasing order of energy, energy का ऑर्डर अगर देखें तो इसमें देखिए अपने पास n is equal to 4 है, इसका मतलब ये अपने पास हो गया 4 और L का वन वैल्यू 1 है तो हमारे पास हो जाएगा P। इसमें n is equal to 4, L is equal to 0 है तो ये फोर एस, ये हो जाएगा अपने पास थ्री डी और ये अपने पास हो जाएगा थ्री पी। अगर आपने एन प्लस एल रूल के अकॉर्डिंग अगर बात करें हम तो एन प्लस एल रूल के अकॉर्डिंग आपने देखा होगा पहले आपका आता है थ्री पी, फिर आता है फोर एस और फिर आता है थ्री डी और थ्री डी के बाद में फोर पी। ये एनर्जी ऑर्डर होता है हमारा। तो अगर थ्री पी की बात करें इसमें थ्री पी डी पे है, डी के बाद में फोर एस अपने पास बी पर है, फोर एस थ्री डी अपने पास सी पे है और फोर पी अपने पास ए है। इस हिसाब से अगर ऑप्शन देखें तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होता है अपना, ऑप्शन नंबर फर्स्ट होता है। क्लियर? तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो अपने पास एन प्लस एल रूल के अकॉर्डिंग इसको एक्सप्लेन करना है। क्लियर? बात करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन। तो इसके अंदर अपने पास फोर एस, तो four S, three D, four P, five S, four D, ये एनर्जी ऑर्डर होता है। देख लीजिए किसमें है ये order, N plus L rule के अकॉर्डिंग अपने निकालना है। तो अपने पास option number third, third option के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर 48 का थर्ड। क्वेश्चन नंबर 49 देखिए, which of the following set quantum number is impossible for electron, यानी कहता है कि क्वांटम संख्या में कौन सा समुच्चय एक इलेक्ट्रॉन के लिए संभव नहीं है, यानी इलेक्ट्रॉन के लिए संभव नहीं है। इसमें आपको देखिए फर्स्ट ऑप्शन में फर्स्ट देखिए तो एन देखिए पूरे ऑप्शन में निकाले तो वन नाइन सेवन डी, तो अपने पास इसके लिए होता है वन, अगर देखें तो ये होता है अपने पास वन एस। सेकंड बात करें तो आपको पता ही है एन की वैल्यू तो नाइन हो गई, एल, एल की वैल्यू, एल की वैल्यू सेवन है। सेवन का मतलब देखा होगा आपने, अगर मैं बात करता हूं S P D F G H I J, तो वन इसके लिए जीरो होता है, इसके लिए वन होता है, इसके लिए टू थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन, तो अपने पास नाइन जे हो गया इसके अंदर। N is equal to two है तो टू पी हो गया और n is equal to three है तो थ्री डी हो गया। तो आपको पता है थ्री डी के लिए m की वैल्यू माइनस थ्री नहीं होती, थ्री डी के अंदर अपने पास यानी minus two, minus one, zero, plus one, plus two होती है, जबकि एफ के अंदर माइनस थ्री होती है। तो अपना ऑप्शन अपने पास हो जाता है फोर्थ ऑप्शन, यानी निम्न में से कौन सा इलेक्ट्रॉन युग्म जो है वो गलत है, इम्पॉसिबल बताया, तो अपने पास आंसर हो जाएगा नंबर ऑफ फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। फिफ्टी में कहता है the radius of the first orbital hydrogen is this point five three angstrom, the circumference of the second orbital of helium. Helium का सर्कमफ्रेंस की अगर बात करें तो आपको पता है कि हाइड्रोजन की प्रथम, हाइड्रोजन ये रहा, आपको पता है कि आर जो होता है वो होता है zero point five three into, अगर स्क्वायर की बात करें एन स्क्वायर अपॉन जेड होता ही है अपने पास एंगस्ट्रॉम। आंसर अपनों को एंगस्ट्रॉम में निकालना है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अगर कैलकुलेट करना है तो देखिए, कैलकुलेट करना है हमारे पास तो हमारे पास निकल गया ये, इसने देखो द्वितीय कक्षा की परिधि पूछी है। हीलियम, हीलियम है उसके लिए आपको पता ही है हीलियम प्लस है तो जेड तो आपके पास दो रहेगा ही, जबकि आपको इलेक्ट एन है इसकी वैल्यू वन हो गई अपने पास। जेड, जेड का विन्यास क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने पास अगर देखा होगा आपने तो क्या होता है Z is equal to two. अब ये पूछा है एन की वैल्यू वन होती तो वन है, बट पूछा किसे है द्वितीय कक्षा के लिए, तो एन बराबर दो के लिए पूछा है ये। वैसे तो इसका कॉन्फ़िगरेशन वन एस वन होता है, बट ये कह रहा है कि सेकंड क्लास में है तो सेकंड क्लास में एन, तो इसके लिए जेड is equal to तो हो जाएगा टू और एन इज इक्वल टू हो जाएगा टू। कैलकुलेट कर लीजिए भैया, R is equal to zero point five three into two का square upon two, R is equal to zero point five three into four by two. इसका अगर कैलकुलेशन करता हूं तो वन पॉइंट जीरो सिक्स आता है। अब ये पूछा है कि सरकमफ्रेंस पूछा है, that means परिधि पूछी है, तो परिधि आपको पता है क्या होता है, सरकमफ्रेंस इज इक्वल टू होता है टू पाई आर. आर हमारे पास ये रहा, अगर मैं यहाँ टू इंटू पाई की वैल्यू आपको पता है बाईस बटे सात होता है, यानी ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन होता है। आर हमारे पास निकल ही गया जीरो पॉइंट छः। अगर मैं इसको सोल्व करता हूं तो सिक्स पॉइंट सिक्स एंगस्ट्रॉम आता है। तो आप इसको सोल्व करके ऑप्शन नंबर फोर। तो इस तरह हमारे पास क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का ऑप्शन नंबर फोर।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास क्वेश्चन नंबर 51 क्या कहता है कि the wavelength of the photon, यानी आपको एक वेवलेंथ दे रखी है, यानी रेडिएशन, एक तो एनर्जी दे रखी है आपको, एनर्जी दे रखी है यहाँ पे ई 400 है, दूसरे के लिए दे रखा है। तो आपको अगर मैं बता दूं तो ई जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है लैम्डा के लिए। अगर मैं कहूं कि E one inversely proportional to lambda 1, E2 inversely proportional to lambda 2, तो अगर इसका रेशियो देखें हम E1 upon E2 is equal to inversely proportional relation आ जाएगा लैम्डा 2 अपॉन लैम्डा 1, क्योंकि ये जस्ट ऊपर आएगा नीचे, ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे आ जाएगा। अब E1 हमारे पास ये कह रहा है कि द एनर्जी, E की एनर्जी इतना है, the wavelength of the other photon radiation energy 0.5, तो इस एनर्जी को कैलकुलेट करना है। तो अगर सपोज करो हम कहेंगे E1, E1 अगर 1 है, हमें <clears throat> एनर्जी निकालना है, ये 0.5 E1 के इक्वल है, यानी यही तो कह रहा है E 0.51 है is equal to lambda 2, lambda 2 हमको कैलकुलेट करना है कितनी है, प्लस लैम्डा 1 अपन को दे रखा है 4000, ये E1 से E1 cut गया, क्योंकि इसकी अगर E एनर्जी है फर्स्ट वाले की तो सेकंड वाले की ये E1 E1 मान रहा हूं मैं इसको, तो हमारे पास lambda two is equal to क्या हो जाएगा भैया, इसको इधर लेके चला जाओ four thousand, four thousand upon zero point five, हटाऊंगा जीरो तो यहाँ जीरो लग जाएगा, 5 से 8 किया तो eight thousand, eight thousand angstrom, option number 2, write down. यानी ये कंसेप्ट रखना है एनर्जी का E is equal to H nu से। आपको यहाँ पे आपको पता ही है कि E is equal to क्या होता है, E is equal to H nu होता है, E is equal to H nu होता है वो C अपॉन लैम्डा होता है। H और C क्या होता है, कांस्टेंट, तो हमारे पास ये रिलेशन आएगा और इस रिलेशन से क्वेश्चन नंबर 56 आपको क्लियर करना है। फिर आता है अपने पास क्वेश्चन नंबर 52। आपको पता है क्वेश्चन फिर द करेक्ट कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है आपको डिपोजिशन m प्लस टू का, यानी पहले से अगर कोई m है, सपोज करो ये कह रहा है अगर कोई m है हमारे पास, वो 2 इलेक्ट्रॉन रिलीज करके हमारे पास m एन प्लस बनाता है और एन इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है। तो ये कह रहा है कि एक एम है अपने पास जो दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, तो उसके ऊपर टू प्लस आ गया और टू इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया। इसका कॉन्फ़िगरेशन टू, एट और फोर्टीन है। तो पहले तो ये पता करिए कि ये एलिमेंट है कौन सा। तो अगर ये टू इलेक्ट्रॉन रिलीज कर दिया तो अगर आपको पता हो तो फर्स्ट क्लास के अंदर one S two, second class में two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D six, ये आपके पास अगर देखें तो कॉन्फ़िगरेशन बनता है। अब ये कह रहा है कि फर्स्ट क्लास में टू इलेक्ट्रॉन है तो देख लीजिए टू इलेक्ट्रॉन, सेकंड क्लास में एट है तो एट है, थर्ड क्लास की अगर बात करें तो देखिए थ्री एस के अंदर दो, यहाँ छः और यहाँ छः, टोटल मिलके कितने हो गए फोर्टीन थर्ड क्लास में, और फोर्थ क्लास में दो। अब क्योंकि ये टू प्लस निकल गया, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन तो कट गए हमारे, तो इसका मतलब डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन किसका होता है अगर देखें तो अपन डी सिक्स आपको पता है फेरस का होता है, यानी ये एफ ई की बात करता है, और एफ ई का आपको पता है एटॉमिक नंबर ट्वेंटी सिक्स होता है। अब ये पूछा है कि इट्स मास दे रखा है आपको और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन पूछा है। अभी जस्ट फोर्टी सिक्स क्वेश्चन में हमने कहा A is equal to P plus N होता है, तो एन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ए माइनस पी, तो एन इज इक्वल टू ए हमको दे रखा है फिफ्टी सिक्स और प्रोटॉनों की संख्या ट्वेंटी सिक्स, क्योंकि एफ ई का जो नंबर ऑफ जितने प्रोटॉन होते हैं, एटॉमिक नंबर होता है उतने प्रोटॉन होते हैं। अगर n is equal to solve करता हूं तो कितना आ जाता है थर्टी, यानी क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन नंबर फर्स्ट। इस तरह हम इसको कैलकुलेट करते हैं। क्लियर, राइट डाउन कीजिए। Question number fifty three, question number fifty three में बात करें तो थ्योरेटिकल है कि रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग द्वारा निष्कर्ष निकाला जा सकता है। अल्फा प्रकीर्णन के निष्कर्ष निकालना है, कहता है Rutherford alpha particle scattering experiment lead to the conclusion that mass और एनर्जी के बारे में नहीं बताया था ये, mass and positive charge of the atom ये बताता है अपने को। सेकंड ऑप्शन अगर मैं बात करना चाहूं तो सेकंड ऑप्शन ये कहना चाहता है। नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉन की बात बताई थी जेम्स चैडविक ने, प्रोटॉन में विद्युत आवेश उदासीन होता है ये नहीं बताया, तो थ्योरेटिकल है भैया जो आपको ध्यान रखना है, option number second, option number second. फिर आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, ये कहता है सेलेक्ट द इनकरेक्ट ग्राफ, यानी आपको ये इनकरेक्ट ग्राफ पूछ रहा है। इनकरेक्ट ग्राफ आपको पता है कि हम कहें कि V जो होता है वो inversely proportional to one upon A N के होता है, यही होता है अपने पास, सॉरी एन के होता है, और आर जो होता है वो inversely proportional to N square upon Z के होता है। तो आप इस ग्राफ में देखें तो एन है, वी अगर डाउन हो रहा है, हाइपरबोला आ रहा है, तो ये अपना सही आंसर सही है। ये वन अपॉन एन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ये भी सही है, और वी और जेड के है तो अगर आपको पता है V directly proportional to Z होता ही है, तो ये भी करेक्ट है हमारे पास। इसके अंदर क्या होगा, एन और के बीच में ग्राफ खींचे तो इस टाइप का ग्राफ नहीं आता, that means ये ग्राफिकली यानी ये अपने पास सही है, ये भी अपने पास सही है और ये भी सही है, तो ये ग्राफ अपने पास रॉन्ग है। That means question number 54 अपने पास आंसर क्या हो जाएगा, 4। क्वेश्चन नंबर 55, अगर क्वेश्चन नंबर 55 की अगर बात करें तो the n is equal to 6 है, तो 6 अगर फिल करता हूं तो देखिए तो वन एस वन एस आ रहा है, तो 6 अगर देखिए तो सबसे पहले आता है 6, सिक्स एस, अब 6 में से 2 माइनस की दिए तो फोर एफ, फोर एफ में से अगर 6 में से वन डी कर दिया तो फाइव डी और एन की सिक्स पी। अगर मैं इनका एनर्जी ऑर्डर देखें तो सबसे पहले फिक्स ये इसमें जाता है, ये एनर्जी ऑर्डर सही होता है, तो ये ऑर्डर फॉलो कर रहा है अपना ऑप्शन नंबर सेकंड। चेक कर लीजिए आप आराम से। अगर मैं देखूं इसमें पुट करता हूं तो n is equal to n, अगर मैं कहूं फर्स्ट ऑप्शन की अगर बात करें तो देखिए यहां हो गया सिक्स एस, सिक्स एस के बाद में सिक्स पी, सिक्स पी के बाद में हो गया फाइव डी, फाइव डी के बाद में हो गया फोर एफ। तो भैया ये एनर्जी ऑर्डर नहीं होता, तो ये गलत हो गया अपने पास, सही क्रम नहीं है ये अपने पास। सेकंड क्रम सही आ रहा है जो ये हमने किया ही है अभी। थर्ड, अगर थर्ड क्रम, थर्ड की बात करूं मैं, देखो सिक्स एस, फाइव डी और फोर एफ और सिक्स पी, ये भी गलत है अपने पास, ध्यान रखना। तो अपने पास ऑप्शन नंबर 2 हो गया, क्लियर। तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन नंबर 56। अगर क्वेश्चन नंबर 56 में the molar enthalpy of combustion of ethene, ethene की मोलर कंबशन की बात करें, इसके लिए आपको दे रखा है डाटा कार, कार ग्रेफाइट H2, इन सब का डाटा आपको दे रखा है। देखिए हाइड्रोजन का, कार्बन का दे रखा है, तो हम कहें कार्बन Carbon plus O two is equal to C O two बनता है। इसके लिए सी ओ टू बनने का हमको एंथैल्पी दे रखी है भैया लगभग 394 मोलर एंथैल्पी दे रखी है आपको पास। Molar enthalpy of C two ethene carbon H two C H C two H की दे रखी है, कार्बन की दे रखी है, तो हमारे पास हो गए minus three ninety four kilo joule per mole. इसी तरह एच टू के लिए दे रखा है H two plus half O two is equal to H two O. इसके लिए आपको डेल्टा एच की वैल्यू दे रखी है आपके पास minus two eighty six kilo joule per mole, ये किलो जूल पर मोल। और सी टू एच टू इसका अगर मैं कंबशन करता हूं five by two O two combustion करता हूं तो मेरे पास C O two plus H two O बनता है। ये अपने पास इक्वेशन बनती है two C O two, two C O two plus H two O. देख लीजिए क्लियर है ना अपने पास टू, हाँ जी ये बनता है। तो इस आधार पे अपन को डेल्टा एच निकालना है। इसके लिए आपको डेल्टा एच की वैल्यू दे रखी है, देखो minus three one three zero zero kilo joule per mole. ये डाटा आपको याद रखना देखना है, ये अपन को दिया गया है इस क्वेश्चन में। अब आपको पता है डेल्टा एच निकालना है मेरे को, तो डेल्टा एच जो होता है वो delta H product minus delta H reactant निकालते हैं हम, delta H product upon reactant निकालते हैं। तो प्रोडक्ट की प्रोडक्ट की बात करें, देखो प्रोडक्ट हमारे पास CO2 है, टू सी ओ टू है, तो टू इंटू सी ओ टू के लिए दे रखा है three ninety four, three ninety four हमको दे रखा है, plus two eight minus two eighty six हो जाएगा। टोटल निकालना है हमको, प्लस थ्री हंड्रेड, क्योंकि माइनस माइनस इसका माइनस और इसका माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा। अगर मैं इसको सोल्व करूं तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, लगभग अपने पास आ जाएगा, कैलकुलेट करें तो प्लस थ्री है तो two eight twenty six, two two six kilo joule per mole, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड कैलकुलेट हो जाएगा। तो कहने का मतलब प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट से अपन को कैलकुलेट करना है ये, क्लियर। तो ये कैलकुलेशन है, तो देख लीजिए भैया सी टू एस सिक्स का दे रखा है, सी टू एक्स सिक्स का डाटा अपने को दे रखा है भैया।
C two H six का minus twenty one point one, अपने सी ओ टू के लिए कंबशन का अपने को डाटा दे रखा है माइनस नाइन्टी फोर पॉइंट वन, और वाटर के लिए अपने को दे रखा है माइनस सिक्सटी एट पॉइंट थ्री। ये किलो जूल में है भैया, यूनिट देख लेना अपनी। अगर मैं कंबशन करता हूँ सी टू एच सिक्स का प्लस हाफ ओ टू से, तो हमारे पास यहाँ पे कंबाइंड होता है C O two, two C O two plus three H two O, ये इक्वेशन बनती है। तो हमारे पास इसकी जो एनर्जी है वो तो माइनस ट्वेंटी वन पॉइंट वन है, उसमें से इसको माइनस कर दो, टू इंटू सी ओ टू के लिए अपने को दे रखी है ninety four point one minus three into sixty eight point one. अगर इसको सॉल्व करें हमारे पास तो लगभग minus three seventy two point zero निकलेगा, ऑप्शन नंबर थर्ड। इस तरह हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, किलो कैलोरी के फॉर्म में निकलता है। तो भैया अपन को कहते हैं इसकी एनर्जी कितनी थी, ये कह रहा है कंबशन में एनर्जी रिलीज कितनी हो और इसकी एनर्जी कितनी थी, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है वो कैलकुलेट करवाया जाता है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 56 होता है। क्वेश्चन 57, क्वेश्चन नंबर 50, निम्न में से कौन सा विस्तीर्ण गुण है, यानी आपको एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कौन सी है जो अमाउंट पे डिपेंड करती है। तो देखिए अगर तीनों बात करूं मैं इनकी, तो ये डेंसिटी, विस्कोसिटी और कंसंट्रेशन अमाउंट पे डिपेंड नहीं करती, तो हमारे पास एंथैल्पी इसका राइट आंसर हो गया। एंथैल्पी के फॉर्म में लेते हैं तो क्वेश्चन नंबर थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आपको ध्यान में रखना है। फिर आता है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59, कहता है एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक यानी रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए आपको पता ही है क्यू की वैल्यू क्या होती है भैया, शून्य होती है। क्यू की वैल्यू शून्य होती है, थर्ड ऑप्शन है, सीधा सीधा है, आपको पता ही एडियाबैटिक में ना तो ऊष्मा का अवशोषण करता है ना ही उत्सर्जन करता है। This can not absorb heat nor release the heat, ना तो ऑब्जर्व करता है हीट का, एब्जॉर्ब करता है सिस्टम, ना ही रिलीज करता है। एडियाबैटिक एक के एक फॉर्म में होता है, यानी क्यू की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। ये अपने पास क्वेश्चन नंबर 59। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 50 60। इस ग्राफ को देख के आपको ये बताना है कि ए टू बी यानी ए से बी कौन कौन से अपने सिस्टम है। देखो ए से बी जा रहे हैं तो आपको देखा होगा कि टेम्परेचर तो चेंज हो रहा है बट ये वॉल्यूम चेंज हो रहा है, मतलब ये आइसोक्लोरिक हो गया, आइसोक्लोरिक हो गया। यहाँ तो अपना अगर मैं इस ग्राफ की बात करता हूं तो आइसोक्लोरिक होगा, ये आइसोकोरिक, आइसोकोरिक हो गया, यानी जिसमें आई वॉल्यूम क्या होता है कांस्टेंट रहता है, तो इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट है। अगर इसकी बात करता हूं तो आपको पता ही इसमें टेम्परेचर कांस्टेंट है तो आइसोथर्मल हो गया भैया, आइसोथर्मल।
जबकि ये ग्राफ की अगर बात करें, अगर मैं V और T लेता हूं, अगर ये ग्राफ बात कर रहा है तो आपको पता है टेम्परेचर और वॉल्यूम के बीच में यानी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। टेम्परेचर बढ़ा रहा हूं, वॉल्यूम कम, टेम्परेचर कम कर रहा हूं तो वॉल्यूम भी कम हो रहा है। That mean constant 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 pressure के ऊपर हो रहा है। That mean constant pressure क्या होता है अपने पास, आइसो बार होता है, यानी ये तो अपने पास ये है, ये है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी जिसका दाब समान होता है। देख लो यहाँ पे अपने पास क्या है, आयतन समान है, आयतन कांस्टेंट है, यहाँ ताप समान है, जबकि इस ग्राफ के अंदर आपको पता है P constant रहता है, क्योंकि V directly proportional to क्या होता है, V temperature के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मानते हैं हम जब P constant लेते हैं, ठीक है। तो इसके भी यहाँ पे अपने पास ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो गया। सीधा सा देखना है, ग्राफ के अंदर थ्योरेटिकल है तो स्पेशली देखना है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर अपना 61। ये कहता है कि जब एक मोल गैस को नियत आयतन पर गर्म किया जाता है, तो भैया सीधी सी बात है, प्रथम first law of thermodynamic, first law of thermodynamic क्या कहता है, D E is equal to D Q plus W, ये इक्वेशन होती है। हम कहते हैं W is equal to क्या है, P del V है, या कह सकते हैं W is equal to minus P del V है। ये कहता है नियत टेम्परेचर पे हीट दिया जा रहा है, तो माइनस पी, ये लिख सकता हूँ V two minus V one. अब ये कह रहा है कि इसका कांस्टेंट वॉल्यूम है, constant volume that means del V is equal to zero, तो W is equal to हमारे पास जीरो हो जाएगा। इस इक्वेशन को यहाँ पुट कर दो अपने पास, तो D E is equal to क्या आ जाएगा, डी क्यू के इक्वल। और आपको पता है कि डी क्यू अपने को दे रखा है इसने उष्मा अवशोषित 500 किलो जूल, 500 जूल, तो डी ई 500 जूल। अब यहाँ पे डी ई को ध्यान रखना, डी यू से डिनोटेड कर रखा है, तो एनर्जी को कहीं यू से और डी ई से करें तो बात एक ही है। जैसे हम डी यू की बात कर रहे हैं तो आपको डी यू की ध्यान रखना है। तो यहाँ हम कहोगे D U is equal to D Q plus W. अब constant volume del V, constant volume मतलब डेल we zero, तो हमारे पास डब्ल्यू क्या हो जाएगा जीरो, तो डी यू या डी क्यू दोनों इक्वल होंगे और 500 जूल एनर्जी अपने को दे रखी है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड अपना पास ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। ये क्वेश्चन नंबर 61।
फिर आता है अपने पास question, question number 62। Question number 62 की अगर मैं बात करता हूं तो देखिए reaction delta G is both are positive, positive है तो अपने पास अगर ध्यान में तो आपको डेल्टा जी की value delta G is equal to क्या होता है भैया, del H minus T del S. ये इक्वेशन है कि ये कह रहा है कि delta G and H positive है, अगर ये भी पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है तो अभिक्रिया स्वतः नहीं होगी। किस कंडीशन में स्वतः नहीं होगी? Reaction would not spontaneous, spontaneous नहीं है तो कंडीशन देखते हैं delta H greater than T D S, अगर ये ज्यादा होगा तो delta G is equal to आएगा पॉजिटिव, डेल्टा जी हमारे पास क्या आएगा पॉजिटिव, तो that means positive. आपको पता है स्पॉन्टेनियस के लिए डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होना जरूरी है। जब वो स्पॉन्टेनियस या स्वतः प्रक्रम होता है, ठीक है। अब डेल्टा जी इस कंडीशन में तो होना नहीं कि डेल्टा एच, ये दोनों बराबर हो गए तो डेल्टा जी का जीरो हो जाएगा, यहाँ डेल्टा जी जीरो हो जाएगा, वो स्पॉन्टेनियस नहीं होता। यहाँ डेल्टा जी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और यहाँ डेल्टा एस की वैल्यू डेल्टा एच टी के बराबर होगा तो भी डेल्टा जी पॉजिटिव आएगा। यानी इसमें अगर इस इक्वेशन को मैं टी से डिवाइड कर दूं, इसे टी से डिवाइड कर दूं, इसको टी से डिवाइड करूं और इसको टी से डिवाइड करें, तो ये अपने पास डेल्टा एस के बराबर है, टी डेल्टा एस तो जीरो हो जाएगा, इसकी वैल्यू वो भी जीरो हो जाएगी, तो वो स्पॉन्टेनियस, यानी तीनों चारों कंडीशन के ऊपर प्रक्रम स्वतः नहीं होगा, that means spontaneous नहीं होगा। ये आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्सटी थ्री कहता है the mole heat capacity. आपको पता है हीट कैपेसिटी अगर देखें तो CP is equal to CV plus R होता है। ये सीवी अपन को दे रखा है फाइव, फाइव प्लस आर की वैल्यू आपको पता है कैलोरी के अंदर अगर कैलकुलेट करता हूं तो 1.98 या 2 कैलोरी के इक्वल होता है अगर ध्यान में तो आपको, तो यहाँ मैं लिखता हूँ 2, तो अपने पास आंसर आ जाएगा 7 कैलोरी पर मोल पर केल्विन, यानी option number third, option number third आ जाएगा। सीपी एंड सीवी से निकालना है अपने को भैया। यहाँ आर की वैल्यू के भी आप पे भैया, आर की वैल्यू आपको किसमें रखना है, कैलोरी में, क्योंकि यहाँ कैलोरी में दे रखा है। आंसर देखिए किसमें दे रखा है, कैलोरी में दे रखा है, तो वैसे कैलकुलेट करना है।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन नंबर 64 कहता है कि thermodynamic process is called reversible when, ऊष्मागति का एक प्रक्रम जो उत्क्रमणीय कहलाता है। उत्क्रमणीय कब कहलाता है, यानी उत्क्रमणीय जब होता है जब उसका स्वतः अपने आप होता है, एक तो वो चीज देखनी है। तो इसमें कहता है वह निकाय का परिवेश के बीच कोई सीमा नहीं है, there is no surrounding and system which is other. अगर मैं इसके कंडीशन की बात करें तो देखिए कहता है कि surrounding and always equilibrium with system, system के साथ इक्विलिब्रियम होगा तभी तो वो उत्क्रमणीय होगा यानी रिवर्सिबल होगा। तो अपने पास ऑप्शन नंबर थर्ड थ्योरेटिकल है, याद रखना है। 64 क्वेश्चन नंबर 65 आपको पता है कि इसने दे रखा है एक वन मोल के लिए, तो आपको पता है कि थ्री केल्विन दे रखा है, टेम्परेचर दे रखा है अपने को, तो volume litre the del U is process, del U पूछा है आपको पास। अगर डेल यू की बात करें यानी एनर्जी, वो आपको पता ही है डेल यू जो होता है अपने पास डी यू, अगर अगर देखें तो N C V D T होता है, अगर ध्यान में तो आपको, क्योंकि जो सी वी होता है वो क्या होता है डी यू बटे डी टी, ये इक्वेशन होती है कांस्टेंट प्रेशर पे। यहां से हम ये फॉर्मूला लेते हैं, ध्यान रखना डी यू वाला। यहाँ पे देखिए N is equal to two mole दे रखा है अपने को, सी वी, अब ये कह रहा है कि तीन सौ one isothermally initial volume of one litre to ten litre दे रखा है, यानी आइसोथर्मल यानी डेल्टा टी आपको क्या कर दिया D T is equal to, यहाँ कंडीशन देखिए ये आइसोथर्मल कंडीशन है यानी समतापीय है, समताप में डी टी जीरो हो जाएगा भैया। अब आपको पता ही है इस इक्वेशन में अगर डी टी जीरो हो रहा है तो ये सारी इक्वेशन क्या हो जाएगी भैया जीरो। तो that means option number four, सोचने की जरूरत ही नहीं है भाई, आइसोथर्मल है ना, आइसोथर्मल में चाहे टेम्परेचर कांस्टेंट कर दिया तो वॉल्यूम कोई भी चेंज करे तो हमारे पास ऑप्शन क्या आ जाएगा 53। ये हो गया अपने पास 65। फिर आता है 66, ये कहता है किसी एक आइडियल गैस है अपने पास 66 आइडियल गैस है, एक्सपेंड वॉल्यूम दे रखा है यानी V one V two minus V one वो दे रखा है ten to power minus two से ten to power minus three, ये अपने पास एक वॉल्यूम दे रखा है इसने। टेम्परेचर अपने को दे रखा है 300 केल्विन, ये टेम्परेचर दे रखा है और प्रेशर दे रखा है ten to power five nano पर नैनोमीटर स्क्वायर। अगर आपको पता है कि डब्ल्यू वर्क पूछा है, यानी द वर्क डन, डन होता है तो हम बात करेंगे माइनस पी डेल वी से निकालेंगे। W is equal to P अपने को दे रखा है ten to power five into ten to power minus two से ten to power minus three, ये हो जाएगा टेन टू पावर फाइव। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो लगभग लगभग ये मान के चलिए इंटू, अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो अपने पास लगभग नाइन हंड्रेड जूल के अंदर निकलेगा। यानी इक्वेशन यहाँ से वैल्यू पुट कीजिए और लगभग नाइन हंड्रेड जूल के फॉर्म में निकलेगा डब्ल्यू। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स होता है अपना ये। क्लियर? ये ध्यान रखना है, यूनिट का स्पेशली ध्यान रखते हुए चलना है। Okay, question number sixty six, question number sixty seven. देखिए अगर मैं कहूं the molar heat capacity, molar heat capacity की अगर बात करें तो molar heat capacity C V is equal to del H बटे डेल टी होता है। अब ये कहता है कांस्टेंट टेम्परेचर पे ले रहा है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे भैया डेल टी हो गया जीरो, तो ये जीरो हो गया तो किसी वैल्यू यानी डेल्टा एच बटे जीरो, तो ये आ जाएगा इन्फिनेटिव, यानी ऑप्शन नंबर फोर। ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन। फिर आता है कि which is the following statement is correct, यानी आपको पता है कि स्पॉन्टेनियस एब्जॉर्प्शन गैस के लिए डेल्टा जी की वैल्यू आनी चाहिए नेगेटिव। ये नेगेटिव कब आएगी भैया, आपको पता ही कि delta G is equal to delta H minus T del S होता है, यही तो होगा। तो ये कहता है is correct for the spontaneous, यानी delta S is negative, therefore delta S should be high positive. Delta S negative, delta S धनात्मक होगा तो आपको पता है ये डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव आएगी।
डेल्टा एस ऋणात्मक तथा डेल्टा जी उच्चतम ऋणात्मक होगा। अगर डेल एच ऋणात्मक होगा तो ये नेगेटिव वैल्यू आएगी, अगर ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव हो गया तो ये पॉजिटिव आएगी वैल्यू, और ये पॉजिटिव है और ये उच्च पॉजिटिव होगा तो ये पॉजिटिव वैल्यू आएगी। तो डेल्टा जी क्या होता है, नेगेटिव किसमें होता है भैया, डेल्टा एस नेगेटिव, यानी डेल्टा एस तो नेगेटिव हो रहा है but delta H should be high negative है, तो ये नेगेटिव हो जाएगा तो अपने आप डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी, ऑप्शन में आ जाएगा second, option second. Question number 66, इसमें देखिए आपके पास डेल्टा जी पूछा है। क्वेश्चन नंबर का अगर देखें तो डेल्टा जी के अंदर आपने पूछा है तो कैसे देखिए, आपको पता है कि delta G sorry delta H is equal to del U plus delta N G R T होता है, ये इक्वेशन होती है। इस इक्वेशन में अगर मैं काउंट करूं तो देखिए डेल यू अपने को दे रखी है del U 2.1 plus del N G क्या होता है, इस इक्वेशन को देख के क्या लगता है, डेल एन जी जो होता है हमारा, आपको पता है प्रोडक्ट के गैसेस के मॉलिक्यूल माइनस रिएक्टेंट के गैस के मॉलिक्यूल, तो डेल्टा एन जी की वैल्यू क्या आ गई अपने पास 2, तो ये हो जाएगा 2 प्लस टू इंटू एट की वैल्यू अगर देखें यहाँ पे कैलोरी में लेनी है अपने पास तो 2 हो गया कैलोरी, यहाँ डेल्टा डेल्टा एस की वैल्यू दे रखी है तो एन जी की वैल्यू 2 आ गई अपने पास, आर की वैल्यू अपने को 2 लेना ही है, इंटू टी का टेम्परेचर अपन को 300 दे रखा है, तो इस तरह हमारे पास डेल्टा एच की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी। ये डेल्टा एच की वैल्यू अगर कैलकुलेट करें तो लगभग लगभग 3300 कैलोरी सॉल्व होती है अपने पास, यानी ये वैल्यू पुट होती है। अब आपके पास delta G is equal to होता है delta H minus T del S. Delta H आपके पास हो गया 3300 माइनस 300 दे रखा है आपको यहाँ पे, 300 इंटू एस की वैल्यू देखिए, एस की वैल्यू दे रखी है 20, अगर इसको सॉल्व करें हम तो लगभग minus two point seven kilo calorie निकलता है। वैसे तो निकलता है अपने के पास 700, यानी निकलती तो वैल्यू अपने पास 7000 कैलोरी निकलता है, परंतु ऑप्शन पे अपने किलो कैलोरी में है तो 2.7 अपने पास सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। तो मतलब इस क्वेश्चन में सबसे पहले आपको डेल्टा जी कैलकुलेट करना है, डेल्टा जी से आपको delta G, delta H sorry delta H calculate करना है, फिर उसके बाद में आपको क्या कैलकुलेट करना है, डेल्टा जी। एच के लिए आपको डाटा दे रखे हैं यू और टी दे रखा है, डेल एन जी की वैल्यू नहीं मिलेगी आपको। क्वेश्चन नंबर 70 देखिए इसमें क्या ग्राफ एक्सप्लेन करना है। देखिए यहाँ होता है आइसोक्लोरिक। आइसोक्लोरिक का मतलब क्या होता है भैया, जिसके लिए डेल we zero होता है। अब देखिए यहां अगर वॉल्यूम देखें और ये प्रेशर के लिए बोल रहा है, तो फर्स्ट ए और बी, तो ए और बी से तो देखो वॉल्यूम चेंज हो रहा है, तो मतलब ये ग्राफ तो यहीं खत्म हो गया। इस ग्राफ में आ जाइए, इसमें वॉल्यूम चेंज हो रहा है, मतलब ये भी ग्राफ अपना फिनिश हो गया। इस ग्राफ में देखिए ए टू बी, यहां से ए से बी बता रहा है, बट ए टू बी में तो क्या हो रहा है, प्रेशर कम हो रहा है, पर यहाँ पर को ए टू बी चाहिए। इसमें आ जाइए, इसमें देखो ए से बी, इधर वॉल्यूम है इधर प्रेशर है, ए टू बी जा रहा है अपने पास। इसमें यहाँ इस कंडीशन में डेल जो वी है वो क्या है, नो चेंज है, डेल्टा we zero है, वी जीरो नहीं है, ध्यान रखना, चेंज इन वॉल्यूम वो क्या है, जीरो है। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा पहले ऑप्शन। बाकी देखो तो देखो सी से ए, सी से ए आपको पता ही है, वी और पी के बीच में करो आइसो, ये क्या हो गया अपने पास रिवर्सिबल आइसोथर्मल हो गया। टेम्परेचर और पी के बीच में करना तो टी टेम्परेचर कांस्टेंट पे होता है, अगर आपको ध्यान हुआ तो ये टी कांस्टेंट पे हो गया। तो इक्वेशन नंबर 4, इसमें अपने पास ऑप्शन नंबर 4, मतलब एक पॉइंट को आप पकड़ लीजिए, आपको आराम से इजी गोइंग आपको आंसर निकल जाएगा। थ्योरेटिकल है आइसो आई, आ, सम आयतनिक, आयतनिक क्या होता है, जिसमें डेल we क्या होता है, जीरो होता है। रुद्धोष्म होता है जिसमें Q is equal to zero होता है। समतापीय की बात करें जिसमें डेल्टा टी जीरो होता है। ये इक्वेशन इस अपने पास क्वेश्चन नंबर 1 में आती है। फिर ये क्वेश्चन एक्चुअली थोड़ा रिपीट है, सॉरी रिपीट गोइंग आ गया इसके अंदर। आंसर आपके पास एंथैल्पी होगा, एंथैल्पी होगा, ठीक है। ये लो, इस, इसमें देखिए इस क्वेश्चन की अगर बात करें हम तो हमारे पास कह रहा है कि एक आइडियल मोनो एटॉमिक पाथ है ए बी सी डी। तो देखिए ए से बी जा रहा है तो यहाँ पे आपको डेल पी क्या है, जीरो, पी कांस्टेंट है।
ए से बी जा रहा है, यहाँ पे डेल वी क्या है अपने पास जीरो है। तो अगर साइक्लिक प्रोसेस के लिए देखें W is equal to minus P del V होता है, तो net work during the complete एक साइक्लिक, किसी भी साइक्लिक में नेट जो वर्क होता है during the under the research that cyclic, यानी नेगेटिव होगा ये तो कंफर्म आई है। तो अगर मैं यहां कहूं W is equal to two P minus P, यानी देखिए यहां से चेंज कर रहे हैं, यहां से कैलकुलेशन करते देखिए, यहां से यहां जा रहा है, प्रेशर में चेंज हो रहा है यानी ए डी, तो W is equal to minus P del V होता है, ये हमारे पास फॉर्मूला है। तो अगर मैं W is equal to minus two P, यहां से ये टू पी हुआ और यहां से C से जाने में अपने के पास कितना हो रहा है, टू से वन गया यानी माइनस पी हो गया, ये एवरेज निकल गया हमारे पास। इनटू डेल वी की वैल्यू अगर देखें तो टू वी माइनस वी हो गया। इधर देखो ए से बी जा रहा है तो वन टू टू जा रहा है, जबकि यहां से यहां कांस्टेंट आ रहा है तो अपने पास ये कांस्टेंट आ रहा है प्रेशर, ए से डी क्या हो जाएगा ये, अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो माइनस पी वी के इक्वल आता है, तो minus P V option number one आ जाएगा, माइनस पी वी। तो इस तरह हमारे पास वर्क साइक्लिक प्रोसेस के लिए आपको पता ही है नेगेटिव वर्क है ही अपने पास। एक्सपेंशन कहते हैं कि net work done during the complete cyclic, net work done the during complete cycle cycle in a equal to the area under the restrict, इसके अंदर जितना वर्क होता है उस वर्क को हम नेगेटिव कैलकुलेट करते हैं और इसको सोल्व किया जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 72। फिर आता है ये वापस रिपीट क्वेश्चन है, सॉरी इजी गोइंग है, वही बात है, इसके अंदर माइनस टू पॉइंट सेवन है ही अपने पास, वही वैसे तो क्वेश्चन सेम डिटो ही है, कोई ज़्यादा चेंज नहीं है। डेल्टा जी यानी यहाँ पे वही अपने को क्या निकालना है, डेल एच कैलकुलेट करना है, डेल एच कैलकुलेट करना है, फिर डेल जी से del H minus T, del S में डेल एच की वैल्यू यह पुट करनी है, टी हमारे पास दे रखा है 300 और एस की वैल्यू हमें दे रखी है डेल एस की वैल्यू, तो सीधा पुट करना है। तो इसमें तो ये रिपीट क्वेश्चन है भैया।
नेक्स्ट ये कह रहा है कि which is the following not a state function. ध्यान में तो आपको पाथ फंक्शन होता है वर्क एंड हीट, वर्क होता है अपने पास, वो पाथ फंक्शन अपने स्टेट फंक्शन नहीं होता, अवस्था फलन, तो ये ध्यान रखना है। सीधा सा दो ही है अपने पास जो पाथ फंक्शन होते हैं, work and heat, work and heat path function होते हैं, बाकी स्टेट फंक्शन होते हैं। तो सीधा सीधा क्वेश्चन है, ठीक है। आपको पता है कि एसाइक्लिक प्रोसेस, एक चक्रीय यौगिक के लिए वर्क क्या होगा, हमने बात की थी डेल ई इसके लिए जीरो होता है, और अगर मैं बात करूं डेल एच वो भी जीरो होता है साइक्लिक प्रोसेस के लिए। ध्यान में उसके लिए साइक्लिक प्रोसेस तो हमारे पास ऑप्शन नंबर टू, यानी चक्रीय प्रक्रम के लिए सदैव आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन शून्य होता है और एंथैल्पी में परिवर्तन शून्य होता है। तो ये अपने पास 75 ये आता है अपने पास इक्वेशन। ये कहता है कि the all the stop terms in condition, यानी आई किसी थर्मस की बात कर रहा है एक तरह से। थर्मस आपको होता है सारा वो क्या होता है, आइसोलेटेड होता है, आइसोलेटेड होता है थर्मल। ये तो खुद क्लोज सिस्टम के अंदर क्या होता है, flask containing some ice cube in example, ice cube डाल रखा है किसी भी स्टोव, वॉल स्टोव है जिसके अंदर हीट का कन्वर्जन नहीं होता है, तो आइसोलेटेड होता है सिस्टम जिसके अंदर ना तो हीट का एक्सचेंज करता है system between the, no exchange between system and surrounding, surrounding और सिस्टम के बीच में कोई भी से नहीं होती। ये अपने पास अगर मैं बात करता है कि identify the correct statement regarding entropy, entropy के रिगार्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, एंट्रोपी के रिगार्डिंग क्या है, ये कहता है कि the absolute zero temperature the entropy of perfect crystalline substance is positive. अगर परम ताप पर क्रिस्टली परफेक्ट एंट्रोपी पॉजिटिव नहीं होती, नेगेटिव होती है, यानी कम होती है। At absolute zero temperature entropy is perfect crystalline substance is taken be zero, taken भी जीरो, यानी अपने पास ये करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। एब्सोल्यूट टेम्परेचर जब जीरो, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पर क्रिस्टलाइन एंट्रोपी जो होती है जीरो हो सकती है भैया। At zero degree temperature entropy the perfect crystalline substance is taken be zero, zero degree पे नहीं होता। At absolute zero temperature the entropy of the crystalline substance is taken be zero. सभी क्रिस्टलीय ठोसों की एंट्रोपी शून्य ली जा सकती है, जीरो डिग्री की शून्य नहीं ली जा सकती, यानी अपने पास सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। थ्योरेटिकल है भैया, तो ध्यान रखना है।
फिर आता है अपने पास question number which is condition process spontaneous. आपको पता है स्पॉन्टेनियस के लिए क्या होता है, डेल्टा जी क्या होना चाहिए, delta G is equal to negative होना चाहिए। अब डेल्टा जी नेगेटिव कब होगा भैया, देखिए delta G is equal to del H minus del S, ये इक्वेशन अपने पास होती है। तो देखिए अगर यह पॉजिटिव हो, यह पॉजिटिव हो और यह नेगेटिव हो, तो ये पॉजिटिव होगा तो नेगेटिव बढ़ेगा, तो ओवरऑल नेगेटिव क्या होगा, तो सदैव पॉजिटिव और नेगेटिव ऑप्शन नंबर वन। ये अगर सदैव हो तो हमेशा जो प्रोसेस होगा वो स्पॉन्टेनियस होगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन ये कह रहा है कि वन मोल जिंक है dissolve in HCl 25, the work done, work done पूछा है। तो भैया आपके लिए एन की वैल्यू आपको दे रखी है टू मोल, ठीक है। टेम्परेचर आपको दे रखा है 25 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी 25 डिग्री सेंटीग्रेड मतलब क्या हो जाएगा 298 केल्विन। Are की वैल्यू आपको पता ही क्या होती है, 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल। इस हिसाब से अपने पास वर्क पूछा है, W is equal to minus P del V पूछा है, माइनस पी डेल वी। तो आपको पता है इसको मैं ऐसे भी से लिखता हूँ माइनस पी वी। पी वी होता है वो किसके इक्वल होता है भैया, एन आर टी के इक्वल होता है। उसकी वैल्यू यहाँ रखूं तो P minus N R T के इक्वल हो गया, ये लिख सकता हूं मैं पी वी इस इक्वेशन से। तो यहाँ एन की वैल्यू हमारे पास माइनस टू, are की value eight point three one four into temperature two ninety eight. अगर इसको सॉल्व करें हम तो अपने पास लगभग लगभग आ जाता है W is equal to minus four point nine five five, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड। यानी कंसेप्ट हमारा ये रखना है, पीवी से कैलकुलेट करना है इसको। देखिए एंट्रोपी, एंट्रोपी आपको पता ही है, देखिए तो एंट्रोपी क्या होती है, del S is equal to D Q बटे टी, डी क्यू बटे टी। क्यू क्या होती है अपने पास, हीट, एब्जॉर्ब हीट, और ये अपने पास टेम्परेचर। एब्जॉर्ब जो हीट होती है वो पर मोल कहलाती है, जूल पर मोल निकालते हैं अपन।
जूल पर मोल और टेम्परेचर पर केल्विन, तो जूल पर केल्विन पर मोल अपने ऑप्शन नंबर वन कैलकुलेट की जाती है। जूल में कैलकुलेट करते हैं हीट कितनी एब्जॉर्ब करते हैं, तो ये ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर ये देखिए इसमें क्या होता है कि अगर मैं इक्वेशन देखूं, इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग अगर N two plus three H two is equal to two N S three है, ये अपने पास कोई इक्वेशन है। तो अगर मान लीजिए एन टू के लिए कह रहा है x, इसके लिए कह रहा है एक्स टू और इसके लिए कह रहा है एक्स थ्री, ये अपने पास इक्वेशन है। तो अगर ध्यान रखें डेल्टा एस कैलकुलेट पूछा है entropy, entropy is equal to delta S product minus delta S reactant, ये कैलकुलेट करनी है। तो प्रोडक्ट हमारे पास अगर ध्यान में है तो टू एक्स थ्री है माइनस, ये अपने पास प्रोडक्ट हो गया X one plus three X two है, ये अपने पास। अगर इसको सोल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, two X three minus X one minus three X two, ये अपने पास होता है। तो हिसाब से ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ कैलकुलेट कर लीजिए भैया, 81। क्वेश्चन नंबर 83 ये कहता है कि the enthalpy और entropy of the reaction are 20 kilo kilo joule per mole आपको दे रखा है value. Temperature will be spontaneous. Spontaneous कब होगा भैया, आपको पता ही है। स्पॉन्टेनियस होता है जब delta G is equal to delta H minus T del S. ये डेल्टा जी अगर अपने पास नेगेटिव है तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो अगर इसके हिसाब से देखें तो अगर ये कह रहा है कि entropy change reaction are, enthalpy और एंट्रोपी यानी डेल एच की वैल्यू आपको दे रखी है 20 और किलो जूल में, जबकि ये दे रखा है अपने पास जूल में। तो अगर मैं इसको कैलकुलेट करता हूं तो माइनस जूल को 4000 हो जाएगी। तो अगर टी, अगर इसको जूल में कन्वर्ट करता हूं तो 2000, 2 into ten to power three हो जाए, twenty into ten to power हो जाएगा। तो हम कहेंगे कि अगर टी की वैल्यू 500 है तो डेल एस की वैल्यू लगभग क्या होगी, कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिए यानी डेल्टा जी की वैल्यू अपन को क्या निकालनी है, नेगेटिव निकालनी है। तो देखिए delta G is equal to minus four into, अगर टी की वैल्यू मैं 500 रखता हूं, टी की वैल्यू 500 रखता हूं तो क्या हो जाएगा, ये अपने पाँच चौक बीस हो जाएंगे, बीस के ऊपर तीन, तो ये बराबर टू माइनस, तो ये कट गए, तो यहाँ डेल्टा जी इसके ऊपर क्या आ जाएगा, जीरो, इसलिए ये कैलकुलेट नहीं करें। अगर 500 से कम लूंगा तो ये वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, यानी डेल्टा जी, यानी ये तो हो जाएगा डेल्टा जी जीरो होगा। अगर 500 से कम लेता हूं तो डेल्टा जी पॉजिटिव हो जाएगा, अगर 500 से ज़्यादा लेता हूं तो डेल्टा जी नेगेटिव आएगा, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड। तो कहने का मतलब डेल्टा जी जो फॉर्मूला है हमारा delta H minus T D S, इस फॉर्मूले से हमें देखना है कि भैया ये जो टी का मान है, क्योंकि देखो यहाँ पे 20 और 40 है, तो जब इस किलो जूल को जूल में कन्वर्ट करोगे तो ये 20,000 हो जाएगा। तो इस तरह हमारे पास calculate option number second calculate करवाया जाता है। ये पता ही है, सीधा सा का आंसर है भैया, easy. First law of thermodynamic क्या होता है भैया, U is equal to Q plus W, प्रथम नियम होता है ये, तो बहुत इजी क्वेश्चन है भैया। ये है भैया, कहता है कि what will the change internal energy when Q 12 kilo joule work done in the system and 2 kilo joule heat release from the system, यानी चेंज इंटरनल एनर्जी दे रखी है, work done on the system when 20 kilo joule work दे रखा है आपको, तो भैया D U is equal to क्या होता है, Q plus W, ये अपने पास होता है। तो अगर देखें तो अपने पास D U is equal to absorb heat अपने पास दे रखा है इसने 2 किलो जूल, अगर देखिए तो क्या जाएगा, absorb heat, heat is release कर रहा है, रिलीज आपको पता है टू माइनस टू हो गई किलो जूल, प्लस वर्क हो गया 12 किलो जूल, तो डब्ल्यू क्या हो जाएगा प्लस का 10, किलो जूल प्लस के 10 किलो जूल आंसर हो जाएगा। यहाँ इस बस इंपॉर्टेंट ध्यान क्या रखना आपको, 2 जूल हीट are release, जब रिलीज होती है तो आपको पता है ये क्या होता है, डेल एच क्या हो जाएगा, यानी निकाय 2 किलो जूल ऊष्मा उत्सर्जित करता है, तो यहाँ माइनस रखना, ये गलती मत करना, क्लियर। फिर अपने पास आता है कि कहता है कि the total entropy change del S is the system is surrounding spontaneous process is given is, आपको स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए दे रखा है। तो देखिए टोटल प्रेशर इसमें कह रहा है कि सिस्टम एंड सराउंडिंग, यानी कंडीशन क्या होती है, जो डेल्टा एस टोटल होती है वो सदैव ग्रेटर देन जीरो होगी, जीरो से ज्यादा होगी तभी तो डेल्टा जी क्या होगा अपने पास, नेगेटिव होगा। तो अपने पास option one, option number 1। Total entropy क्या होती है अपने पास ग्रेटर देन जीरो कैलकुलेट करनी होगी। अगर डेल एस पॉजिटिव होगी, ग्रेटर देन जीरो होगी, तभी तो डेल्टा जी नेगेटिव होगी। तो हमारे पास option number 1। Question number 66 ये कह रहा है कि which is the following statement regarding Gibbs energy. Gibbs energy के लिए डेल्टा जी नेगेटिव ग्रेटर, ये क्या है negative, the process is known as spontaneous, no साहब ये कंडीशन गलत है। Which statement regarding Gibbs energy is correct पूछा है, तो यानी डेल्टा जी नेगेटिव होगा तो प्रोसेस नॉन स्पॉन्टेनियस नहीं होता, स्पॉन्टेनियस होता है, यानी प्रक्रम स्वतः नहीं होता। ध्यान रखना डेल्टा जी ऋणात्मक होते तो यह स्वतः प्रक्रम नहीं होता, स्वतः होता है। Delta G positive process is spontaneous, ये भी गलत हो गया भैया। Delta G negative the process is spontaneous, yes. Delta G धनात्मक है, प्रक्रम साम्य अवस्था में नहीं। डेल्टा जी जीरो होता है तो इक्विलिब्रियम होता है, यानी इक्विलिब्रियम कब होता है, जब डेल्टा जी जीरो होता है। तो हमारे पास थर्ड ऑप्शन ये लो सर, ये इक्वेशन है अपने पास। इसके लिए कहता number of second line Balmer series is helium four, the wave number of third line of Lyman series is L I two. इसके लिए अगर कैलकुलेट करें हम तो लगभग अपने पास देखिए जो वी होता है, वेव नंबर पूछा है, न्यू होता है अगर ध्यान हो तो वन अपॉन लैम्डा के इक्वल होता है, वन अपॉन लैम्डा जो इक्वल होता है आर एच one upon N square upon one upon N two square, इससे कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ अगर मैं वैल्यू पुट करता हूँ R H one zero nine six double seven की अगर वैल्यू पुट करें तो वन अपॉन टू का square minus one upon three का स्क्वायर, यानी सेकेंड लाइन के लिए आपको ये दे रखा है। तो आपको यहाँ पे wave number of third of Lyman series for the L, wave number पूछा है, न्यू बार पूछा है भैया, न्यू बार कैलकुलेट करवाना है। तो आपको पता है कि आर एच की वैल्यू जगह अगर मैं सारी वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे तो हमारे पास ऑप्शन आता है फाइव वन सेवन फाइव। ये इक्वेशन क्वेश्चन के अंदर डायरेक्ट पुट कर सकते हैं हम। कैसे कैलकुलेट करते हैं ये अपने पास, अब ये तो किसी हाइड्रोजन के लिए था ध्यान में, तो आपको यहाँ पे अपने पास अगर कैलकुलेट करें तो जेड स्क्वायर भी तो लेते हैं अगर किसी हीलियम के लिए लेते हैं। ये पहले फॉर्मूला मैंने बताया था हाइड्रोजन के लिए, अब अपन को जेड लेना है तो इसकी वैल्यू पुट कर दिए आर एच इंटू जेड अपने पास कितने लिथियम के लिए थ्री का स्क्वायर वन अपॉन टू का स्क्वायर माइनस वन अपॉन थ्री का स्क्वायर, ये इक्वेशन। आर एच की value one zero nine three seven three होता ही है, इसका twenty seven into one upon four minus one upon nine. अगर इनको सॉल्व करते हैं हमारे पास तो हमारे पास सेंटीमीटर इनवर्स में ये वैल्यू आती है five one seven five, option number second. ये क्वेश्चन नंबर एटी सेवन। देखिए ये कहता है एक टू इलेक्ट्रॉन है, उस टू इलेक्ट्रॉन के लिए आर और फोर आर है equation. The ratio of Bohr velocity की पूछा है, वेलोसिटी का रेशियो देखिए तो आपको पता है we one होता है वो वन अपॉन एन वन के इक्वल होता है, we to होता है वो वन अपॉन एन टू के इक्वल होता है। तो मैं कहूँ V one upon V two is equal to क्या हो जाएगा, N two upon N one हो जाएगा। ये इक्वेशन हो गई। आपको अगर मैं काउंट करवाएं तो देखिए are is equal to होता है एन स्क्वायर के इक्वल, तो मैं कहूं are to है अपने पास four R, four R one है के इक्वल है ये ना, are to four are के इक्वल है ये आर, तो हमारे पास क्या हो जाएगा R two is equal to N square है, स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा टू are के बराबर हो गया, इसको ऐसे लिख सकता हूं टू are के इक्वल हो गया, यानी R two is equal to two R one के इक्वल हो गया।
यानी एन टू सॉरी, तो N two is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, एन टू हो जाएगा टू आर वन। तो हमारे पास इक्वेशन रख सकते हैं two R one upon R one is equal to two upon one, यानी two ratio one, option number one. इस तरह इसको कैलकुलेट करते हैं। सीधा सीधा देखना है, आर और देखना है क्योंकि ये रेडियस दे रखा है इसने, क्योंकि वी का रिलेशन है एन से, एन से तो आर होता है एन स्क्वायर के इक्वल, तो स्क्वायर करूंगा तो अगर तो रूट लगेगा, ध्यान है फोर are के इक्वल है तो रूट लगेगा, तो उसके हिसाब से अगर रूट से मानना है तो वैसे कैलकुलेट कर लो, क्योंकि दोनों का रूट करेंगे तो रूट रूट ये कट जाएंगे और टू अपॉन वन बच जाएगा अपने पास, तो रेशियो टू अपॉन वन के इक्वल होता है। फिर आता है इसमें आइसोडाइस्फर, ये कह रहा है करेक्ट ऑप्शन देखना है, करेक्ट कौन सा सही है इसमें। अगर करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो देखिए दोनों आइसोडाइस्फर है, आइसोडाइस्फर क्या देखें तो जो एनपी का रेशियो है वो सेम रहना चाहिए, एनपी रेशियो अनुपात समान है, इसमें एनपी का रेशियो समान है ही है, देख लीजिए। अगर मैं यूरेनियम और थोरियम की बात करता हूं तो अगर मैं प्रोटॉनों की बात करता हूं तो अपने पास 92 और इसमें 90। न्यूट्रॉनों की बात करता हूं तो माइनस कर लीजिए, इसमें 235 में से 92 माइनस करें तो 3 तो ये बच गए अपने पास, प्लस यहाँ 143 हो गया, तो 143। अगर मैं इसकी बात करता हूँ थ्री थर्टी, टू थर्टी टू में 90 माइनस कर दीजिए, टू, टू थर्टी में 92, यानी यहाँ से सॉरी वन मिनट सॉरी, देखिए A is equal to P plus N होता है, तो N is equal to A minus P हो जाएगा। इसके लिए निकालना है अपने को, तो 235 माइनस 92, तो लगभग 235 में से 92 माइनस कर दीजिए तो अपने पास 3 तो ये बच गए और सिक्स सॉरी सिक्सटीन वन सिक्सटी थ्री बच गए।
ना सॉरी तीन तेईस में से फोर्टीन बज गए, sorry one forty three, one forty three, तो ये हो गया वन फोर्टी थ्री। अब नाइन्टी टू में से माइनस करना है तो ये हो जाएगा three thirty two minus ninety, two thirty two में से नाइन्टी माइनस करने हैं दो फोर, वन फोर्टी टू, one four. अगर इनमें से माइनस करें हम, इनका जो N P N upon P है या सॉरी एन माइनस वन है, एन माइनस पी है, वो सेम आता है। एन पी रेशियो सेम आना चाहिए बस। अगर निकाले कैलकुलेट करें तो देखिए एन एन माइनस पी निकालिए, यहाँ पे वन फोर्टी थ्री में से नाइन्टी गए, तो कहने का मतलब आइसोडाइस्फर में एनपी रेशियो कैलकुलेट करना होता है, वो आपको कैलकुलेट करना है। तो एनपी रेशियो में अपने पास तो एनपी रेशियो ये हो गया। दूसरा कहता है N two C O two और C N O. N two के अंदर देखिए number of electron N two O के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सी ओ टू के अंदर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, फोर्टीन प्लस सोलह थर्टी हो गए, सॉरी सोलह और थर्टी, जबकि ये हो गए फोर्टी फोर हो गए। इस निम्न में वन ऑफ the correct पूछा है इसने भैया, is iso electronic, iso electronic आपको क्वेश्चन पूछा है तो भैया तो देखिए एन टू ओ कैलकुलेट करें अपन, सॉरी इसके देखो कैसे होगा, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज कौन सी होगी इसमें, iso N two O, N two O में देखा फोर्टीन इलेक्ट्रॉन हो गए प्लस सिक्स सॉरी एट इसमें हो गए, टोटल अपने पास कितने हो गए, ऑक्सीजन में एट होते हैं, इसमें सेवन सेवन फोर्टीन हो गए, तो टोटल अपने पास ट्वेंटी टू इलेक्ट्रॉन हो गए। बात करते हैं सी ओ टू में, सी ओ टू में सेवन प्लस सिक्सटीन सॉरी सात सिक्स सॉरी सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं कार्बन में, तो ये हो गया ट्वेंटी टू, और सी एन ओ माइनस में इसमें six plus seven plus eight plus one, total twenty two, तो ऑप्शन नंबर थर्ड, तो मतलब ये भी सही है, यानी टोटल अपने पास अगर देखिए तो अपने पास ऑप्शन नंबर फोर, फोर ऑप्शन हो गए, फर्स्ट और सेकंड दो करेक्ट ऑप्शन है अपने पास। क्लियर।
नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन अपना, निम्न सिद्धांत में दे रखा आपको बोर रिलेशन दे रखा है बेसिस ऑफ बोर के लिए। आपको अगर कन्वर्ट करें तो देखिए कि इसके लिए आर जो होता है वो 0.53 into N square upon Z होता है, तो एन स्क्वायर अपॉन जेड है यही सही है, जबकि इलेक्ट्रॉनों का वेग जो होता है वो वी समानुपाती एन के होता है, तो अपना करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ओनली फोर। ये इक्वेशन नहीं होता है, सिंपल सी Z square force of electron N cube उल्टा होता है ये ये फ्रिक्वेंसी भी कैलकुलेट नहीं होती तो ये भी गलत है, ये वेलोसिटी भी गलत है, तो अपने पास ओनली फोर रिलेशन करेक्ट है। ये अपने पास कुछ टॉपिक फिनिश होते हैं टीएस के, इसमें कुछ मिस्टेक हो तो एक बार डबल क्वेश्चन है थोड़े और रखें, बाकी आप देख लीजिए। Thank you.